आगे लक्ष्मण उनकी बात सुनते हैं और सुनते सुनते क्या कहते हैं, बिहसी लखनु बोले मृदुवाणी, बिहसी हंस करके लखनु लक्ष्मण बोले मृदुवाणी, मीठी वाणी में बोले। लक्ष्मण हंस करके मीठी वाणी में बोले, क्या कहा? अहो मुनीस महाभटमानी, हे मुनीस, मुनीस मुनियों के राजा, महाभटमानी, मैं आपको महान भट्ट मानता हूं, महान योद्धा। भट्ट का अर्थ होता है योद्धा। हे मुनीस, मैं आपको महान योद्धा मानता हूं। अहो मुनीस महाभटमानी, पुनि पुनि मोही दिखाओ कुठारू। आप बार बार, पुनि पुनि बार बार, मोही मुझको दिखाओ कुठारू, आप मुझे बार बार कुठार अर्थात फरसा, यहां देख पा रहे हैं आप फरसे के दूसरा नाम, फरसे का दूसरा नाम आ गया है कुठारू अर्थात कुठार। तो आप बार बार मुझे फरसा दिखा रहे हैं, मैं तो आपको वैसे ही महान योद्धा मानता हूं। पुनि पुनि मोही दिखाऊ कुठारू, चखत उड़ावन फूकी पहारू। आप तो ऐसे काम कर रहे हैं जैसे चाहते हैं क्या, फूंक से पहाड़ को उड़ाना चाहते हैं, ऐसा लगता है। आप तो ऐसा काम कर रहे हैं जैसे कोई फूंक से पहाड़ उड़ जाए। कोई क्या फूंक से कोई पहाड़ उड़ता है? ऐसा नहीं है। आप तो मुझे डरा रहे हैं फरसा दिखा करके, और ये फरसा दिखा करके ऐसा काम कर रहे हैं जैसे फूंक से पहाड़ उड़ा रहे हो। क्या फूंक से कोई पहाड़ उड़ता है? आगे लक्ष्मण ने कहा कि यहाँ कुमड़ बतिया को नहीं, यहाँ कोई कुमड़े की बतिया नहीं है। कुमड़े की बतिया क्या होती है? कुमड़े की बतिया होती है कच्चा फल। ये आम धारणा होती है कि जो कच्चा फल होता है उसकी तरफ अंगुली करते हैं हम तो वो नष्ट हो जाता है, पकने से पहले नष्ट हो जाता है, खराब हो जाता है। तो किसान लोग क्या करते हैं, उसकी तरफ सीधी उंगली से इशारा नहीं करके ऐसे करके इशारा करते हैं। तो यहाँ यही कहा गया कि यहाँ कुमड़ बतिया को नहीं, यहाँ कोई कच्चा फल नहीं है। किसको? लक्ष्मण जी अपने लिए कहते हैं मैं कोई कच्चा फल नहीं हूं, जो जे तर्जनी देख ही मर जाए, कि जो तर्जनी अंगुली को देख करके ही मर जाए, यहाँ कोई कच्चा फल नहीं है। आगे कहते हैं कि जे तर्जनी देखी मर जाए, देखी कुठारू सरासन बाना। आपका कुठारू यानी फरसा, सरासन धनुष, बाना बाण, आपका धनुष बाण और फरसा देख करके मैं कछु कहा सहित अभिमान, मैंने कुछ अभिमान सहित कह दिया था, मैंने कुछ अभिमान सहित कह दिया था। लेकिन आगे कहते हैं भृगुसुत समुझी जनेऊ बिलोकी, लेकिन भृगुसुत समुझी यानी ब्राह्मण का पुत्र समझा, किसको देख करके? जनेऊ बिलोकी, आपकी जो जनेऊ है, आपने जो उपनयन धारण किया हुआ है। उपनयन जानते हैं आप लोग? उपनयन का अर्थ है ये जो ब्राह्मण लोग एक धागा पहनते हैं जिसमें सात धागे होते हैं, उसको धारण करते हैं, ये उपनयन संस्कार होता है।
विद्यारंभ के समय जब विद्या आरंभ की जाती है, जब तब उपनयन धारण करवाया जाता है और उसी दिन से फिर शिक्षा और दीक्षा आरंभ होती है। तो इसीलिए लक्ष्मण क्या कह रहे हैं कि भृगुसुत समुझी जनेऊ विलोकी, यानी आपकी जब जनेऊ देखी ना, तब मैंने आपको देखा कि आप भृगुसुत अर्थात ब्राह्मण पुत्र हैं। जो कुछ कह हूँ सहो रिस रोकी, और फिर आप जो कुछ भी कह रहे हैं सहो, उसको सहन किया, रिस रोकी, गुस्से को रोक करके, क्योंकि आप ब्राह्मण हैं, इसलिए जैसे ही मैंने पहचाना कि आपने जनेऊ धारण किया हुआ है, तो आपको ब्राह्मण जान करके आपने जो कुछ भी कहा उसको मैंने सुना, रिस रोकी, गुस्से को रोक करके, क्रोध को रोक करके मैंने सब कुछ सुना। क्यों? सुर महिसुर हरिजन अरुगाई। अब कारण बता रहे हैं कि मैं क्यों अपने गुस्से को रोके हुए था। वो कहते हैं कि सुर देवता, महिसुर पृथ्वी के देवता ब्राह्मण, हरिजन भगवान का भक्त, अरुग और गाय गाय। लक्ष्मण जी ने अलग-अलग लोगों के नाम गिना दिए। कौन? देवता, महिसुर, ब्राह्मण, दो हो गए। आगे लिखा इन्होंने कि हरिजन भगवान का भक्त, अरु और गाय। मैं इन पर क्या कहते हैं कि देवता, ब्राह्मण, ईश्वर के भक्त और गाय। इसके लिए क्या कहा कि हमारे कुल इन पर न सुराई, हमारे कुल में इन पर सुराई अर्थात वीरता प्रदर्शित नहीं करते हैं। यानी हमारे कुल में, हमारे परिवार में, हमारे वंश में, हमारे खानदान में इन पर वीरता नहीं करते हैं, अर्थात इन पर, इनको वीरता नहीं दिखाते हैं। क्यों? क्यों नहीं दिखाते? उसका कारण उन्होंने बताया कि बधे पाप अपकीर्ति हारे, बधे वध हो जाए इनका, किनका? देवता का, ब्राह्मण का, गाय का और ईश्वर के भक्त का। तो इनका वध हो जाए तो बधे पाप, पाप लगेगा। यदि हमारे हाथ से इनका वध हो जाए तो पाप लगेगा। अपकीर्ति हारे, और इनसे हार भी जाए तो हमारी अपकीर्ति होती है। अपकीर्ति अर्थात बदनामी होती है, नाम खराब होता है। इसलिए इनसे युद्ध न करना ही ठीक रहता है। ये कारण इन्होंने बताया कि इनसे यदि हम इनका वध भी कर देते हैं तो पाप लगता है, और हार जाते हैं तो हमारी अपकीर्ति होती है, बदनामी होती है। मारत हूं पाप पर ये तुम्हारे, यदि आप मारते भी हैं तो मैं आपके पैर की पड़ता हूं, क्योंकि आप ब्राह्मण हैं। मारत हूं पाप पर ये तुम्हारे, यदि आप मारते भी हैं तो आपके पैरों में पड़ता हूं, अर्थात आपको मैं अपना शत्रु नहीं मान करके आपके पैर की पकड़ूंगा। आगे कहते हैं कोटि कुलिस सम वचन तुम्हारा।
कोटि कुलिस सम वचन तुम्हारा, व्यर्थ धरऊ धनु बाण कुठारा। ये कहते हैं कि कोटि करोड़ों कुलिश वज्रों के समान, करोड़ों वज्रों के समान, वज्र क्या होता है? चट्टान। करोड़ों वज्रों के समान कठोर हैं आपके वचन। आप जो वचन बोल रहे हैं वो करोड़ों वज्रों के समान हैं। व्यर्थ धरहूं धनु बाण कुटारा। आप तो व्यर्थ में ही धनुष, बाण और ये फरसा व्यर्थ में ही धारण करते हैं। आपके तो जो वचन हैं वो ही कितने कठोर हैं, अर्थात करोड़ों वज्रों के समान हैं। आगे कहते हैं लक्ष्मण जी की जो बिलो की अनुचित कहे हूं क्षमहूं महामुनि धीर। यदि मैंने आपको कुछ अनुचित कह दिया हो तो क्षमहूं, क्षमा कीजिए। महामुनि धीर, ये धैर्यमान, धैर्यवान मुनि, आपको देख करके मैंने कुछ गलत कह दिया हो तो मुझे क्षमा कर दीजिए। इसके बाद क्या हुआ? सुनी सरोस, सुन करके सरोस गुस्से के साथ में भृगुवंश मणि, अर्थात भृगुवंश में मणि के समान चमकने वाले कौन? परशुराम जी। बोले गिरा गंभीर, गंभीर वाणी में बोले। लक्ष्मण जी की ये बात सुन करके परशुराम जी जो भृगुवंश मणि के समान है, यानी भृगुवंश में एक चमकती हुई मणि के समान है, वो बोले गिरा गंभीर, गंभीर वाणी में बोले। क्या बोले देखते हैं आगे। कौशिक सुनो मंद यहु बालको। कौशिक विश्वामित्र जी, विश्वामित्र जी गुरु राम लक्ष्मण के। तो ये कहते हैं कि कौशिक मंद यहु बालको, कौशिक सुनो मंद यहु बालको। हे विश्वामित्र सुनो, ये बालक जो है मंद है, अर्थात मंद बुद्धि है, नासमझ है, कुटिल काल बस निज कुल घाल को, ये कुटिल है और काल बस काल के बस में, मृत्यु के बस में होकर के निज कुल घाल को, अर्थात अपने कुल का घातक है, अपने कुल को नष्ट करने पे तुला हुआ है। क्यों? क्योंकि ये मर गया तो इसका वंश, इसका कुल आगे कैसे चलेगा? इसीलिए परशुराम जी उनके गुरु से कहते हैं कि हे विश्वामित्र, ये जो बालक है वो मंद बुद्धि है। सुनो वो मंद ये बालक, ये बालक जो है मंद बुद्धि है, कुटिल है और काल बस, काल के बस में, मृत्यु के बस में होकर के निज कुल घाल को अपने कुल का घातक है। आगे कहते हैं भानु वंश राकेश कलंकु, और ये भानु वंश में, भानु यानी सूर्य, सूर्य वंश में राम जो थे वो सूर्यवंशी थे, तो सूर्य वंश में राकेश कलंकु अर्थात चंद्रमा में जिस प्रकार कलंक लगा हुआ है उसी प्रकार ये सूर्य वंश में कलंक के समान है। भानुवंश राकेश कलंकु, ये भानुवंश में यानी सूर्य वंश में चंद्रमा में जिस प्रकार कलंक है उस प्रकार कलंक है। निपट निरंकुश अबुध असंकु, निपट यानी बिल्कुल ही अबुध, बिना बुद्धि वाला, निपट निरंकुश अर्थात जिस पे कोई रोक टोक नहीं है, ऐसा अबुद्ध बिना बुद्धि वाला, असंकु अर्थात जिसको कुछ भी शंका नहीं है, कुछ भी कर लेता है, ऐसा है ये। तो बिल्कुल ही निरंकुश है, बिना बुद्धि वाला है और शंका रहित है, ऐसा है ये बालक। काल कवल हो हो चन छन माही। परशुराम जी कहते हैं कि काल कवल हो जाएगा, मृत्यु का ग्रास बन जाएगा। कवलु यानी ग्रास, काल मृत्यु, मृत्यु का ग्रास बन जाएगा। क्षण माही एक क्षण में मृत्यु का ग्रास बन जाएगा ये। कहो पुकार खोर मोहिनाही, मैं है पुकार करके कह देता हूं, मैं पहले ही बता देता हूं, खोर मोहिनाही अर्थात मुझे फिर कोई दोष मत देना। कहो पुकार खोर मोहिनाही, मैं पुकार करके कह देता हूं, फिर मुझे दोष मत देना। तुम हटकाऊं जो चाहूं बारा, कहीं प्रताप बल रोष हमारा। यदि तुम इसको बचाना चाहते हो, तुम हटकाऊं अर्थात बचाना चाहते हो, तो चाहूं बारा, यदि बचाना चाहते हो तो तुम इसको मना करो, मुझसे इस प्रकार वार्तालाप करने के लिए इसको मना करो यदि तुम बचाना चाहते हो, नहीं तो आगे कहते हैं कही प्रताप बल रोष हमारा, और कहो इससे हमारा प्रताप, हमारा बल और हमारा रोष यानी हमारा गुस्सा बखान करो, वर्णन करो इसके सामने, इसको बताओ कि हमारा प्रताप क्या है, हमारा बल, हमारी ताकत क्या है और हमारा गुस्सा क्या है, ये इसको बता दो। जब परशुराम जी ने विश्वामित्र जी से कहा कि तुम यदि उसको बचाना चाहते हो तो हमारा बल, हमारा प्रताप, हमारा क्रोध इसको बता दो, इस हमारे क्रोध का वर्णन इसको कर दो। तब लक्ष्मण कहते हैं कि हे मुनि, आपका सुयस, कहा इन पंक्तियों में कि लखन कहे मुनि सुजस तुम्हारा, तुम ही अचत को बरने पारा। हे मुनि, आपके यश का गुणगान, लखन कहे मुनि सुजस तुम्हारा यानी आपका सुयस, आपको छोड़ करके तुम ही अचत को बरने पारा, आपको छोड़ करके और कौन वर्णन कर सकता है? क्यों? अपने मुंह तुम आपनी करनी, अपने मुंह से ही आप अपनी तारीफ कर रहे हैं। बार अनेक भांति बहु बरनी, और अनेक बार अनेक प्रकार से, भांति बहु अनेक भांति से अनेक प्रकार से वर्णन कर रहे हैं। और फिर आगे कहते हैं नहीं संतोष तो पुनि कछ कहूं, यदि फिर भी आपको कोई संतोष नहीं है, इसमें भी आपको संतोष नहीं है, फिर से कुछ कह लीजिए। जनी रिस रोक दूसरे दुख से हूं, आप अपने रोष को, थोड़े से भी गुस्से को रोक करके, दूसरा है बड़ी मुश्किल से सहा जाने वाला दुख सह हूं, दुख को क्यों सहन कर रहे हैं? जी हाँ, आप भी जानते हैं, जब हमें क्रोध आता है, जब हमें गुस्सा आता है, तब यदि हमें उस गुस्से को रोकना पड़े तो कितना तकलीफ, कितना कष्ट होता है। तो इसीलिए लक्ष्मण जी ने कहा है कि ये आपने अपनी तारीफ अनेक प्रकार से कर दी है और फिर भी आपको संतोष नहीं है तो फिर से कह दीजिए, और अपने गुस्से को रोक करके अपने आप को तकलीफ, अपने आप को कष्ट मत दीजिए। क्यों? वीर व्रती तुम धीर अचोभा, आप वीरता के व्रत को पालन करने वाले हैं। वीर व्रती अर्थात आप वीर हैं, धीर आप धैर्यवान हैं, अक्षोभा क्षोभ रहित हैं, यानी आप नम्र हैं, आप शांत स्वभाव वाले हैं। गारी देता ना पावऊं शोभा, आपको गाली देते हुए शोभा नहीं देता है, क्योंकि उन्होंने लक्ष्मण से कहा था निपट निरंकुश अबुध असंकु। उस जमाने में तो यही सब गालियां हुआ करती थी, आज गालियों का स्वरूप बदल चुका है। तो ये कहा कि आप गालियां देख करके अपने वाणी को दूषित मत कीजिए, कलुषित मत कीजिए, क्योंकि आप वीरता का व्रत पालन करने वाले हैं, आप धैर्यवान हैं, आप शांत स्वभाव वाले हैं, आपको गाली देते हुए शोभा नहीं देता है। आगे लिखते हैं कि सूर समर करनी करही कहीं न जनावहूं आप, विद्यमान रन पाई रिपु कायर कथही प्रताप। ये बात कहते हैं लक्ष्मण जी। लक्ष्मण जी और क्रोध दिलाते हुए कहते हैं परशुराम जी को कि सूर यानी योद्धा, समर युद्ध भूमि, करनी करही यानी योद्धा युद्ध भूमि में अपनी करनी करते हैं, अर्थात अपना कर्म करते हैं, अपना कर्तव्य निभाते हैं। कहीं ना जना हुआ वो आप कह करके अपने आप को नहीं जनाते हैं, अर्थात आप अपना वर्णन नहीं करते हैं, वो कुछ करके ही दिखाते हैं, कुछ बोल करके अपनी तारीफ करके अपना वर्णन नहीं करते। और आगे लिखा है विद्यमान रण पाए रिपु, विद्यमान मौजूद उपस्थित पा करके रण रणभूमि में रिपु शत्रु को, शत्रु को युद्ध भूमि में पाकर कायर कतही प्रताप, कायर लोग जो होते हैं वो ही अपने प्रताप का वर्णन करते हैं, अपनी तारीफ करते हैं। ऐसा कहा लक्ष्मण ने कि जो योद्धा होते हैं वो अपनी तारीफ नहीं करते हैं, वो युद्ध में कर्म करते हैं और शत्रु को युद्ध भूमि में पा करके कायर लोग ही अपने प्रताप का वर्णन करते हैं। ये बात बहुत ही गुस्सा दिलाने वाली थी परशुराम जी को। देखते हैं आगे क्या लिखा है। आगे कहते हैं तुम तो कालू हाँ को जनु लावा। लक्ष्मण ही कहते हैं आगे कि तुम तो कालू हाँक जनु लावा, अर्थात आप तो मेरे लिए काल को हाँक करके ला रहे हैं, अर्थात मृत्यु को पुकार रहे हैं मेरे लिए। बार बार मोही लागी बुलावा, और बार बार मेरे लिए मृत्यु को पुकार रहे हैं, बुला रहे हैं। आगे लिखा है सुनत लखन के वचन कठोरा।
परसु सुधारी धरेउ कर घोरा। यानी लक्ष्मण के कठोर वचन सुन करके परशुराम जी अपने घोर प्रचंड जो फरसा है उसको सुधार लेते हैं। परसु सुधारी धरेउ कर घोरा, अब जनि देई दोष मोहि लोगू। अब स्थिति बदल गई है, अब स्थिति बदल गई है तो परशुराम जी कहते हैं कि अब जनि देई दोष मोहि लोगू, कटुबादी बालक बद जोगू। कहते हैं कि हे लोगो, अब मुझे दोष मत दीजिएगा, अब मुझे दोष मत दीजिएगा, क्योंकि कटुबादी कड़वा बोलने वाला बालक बद जोगू वध करने योग्य है। ये कड़वा बोलने वाला जो बालक है वो वध करने योग्य है, यानी अब मैं इसको मारने वाला हूं। आगे लिखा इन्होंने कि बालक बोली बहुत मैं बाचा, बालक समझ करके बहुत मैं बाचा अर्थात बहुत बचाए मैंने, मैंने इसको बच्चा समझ करके बहुत छोड़ दिया है। अब यहू मरनीहार भाषा, अब ये बात सच है कि ये मरनीहार है, मरने वाला है। अब तक मैंने इसको बच्चा समझ करके छोड़ दिया था, लेकिन ये कड़वा बोलने वाला बालक अब मरने वाला है, ऐसा परशुराम जी ने कहा। आगे लिखा है कौशिक कहा क्षमीय अपराधु। अब विश्वामित्र जी कहते हैं, अब विश्वामित्र जी को बीच में बोलना पड़ा। विश्वामित्र जी कहते हैं कि क्षमीय अपराधु, क्षमा कर दीजिए अपराध। विश्वामित्र जी कहते हैं कि बाल दोष गुण गणई न साधु, अर्थात जो सज्जन लोग होते हैं बच्चों के गुण और दोषों पर ध्यान नहीं देते हैं, इसलिए आप ध्यान मत दीजिए, बच्चों के गुण और दोष पर ध्यान मत दीजिए। खर कुटार में अकरुण को ही, अब परशुराम जी कहते हैं कि मैं खर कुटार अकरुण को ही, यानी मैं, मेरा जो फरसा है वो खर अर्थात तीक्ष्ण फरसा है, और मैं अकरुण हूं, दया रहित हूं, कोही मैं क्रोधी हूं। अपना गुणगान और कर रहे हैं आगे कि आगे अपराधी गुरुद्रोही, और मेरे आगे गुरु का द्रोही है, गुरु का द्रोह करने वाला अपराधी है। तो मेरे पास ये तीखा फरसा है और मेरे आगे गुरु का द्रोह करने वाला है, अर्थात गुरु का अपराध करने वाला है। उतर देत छोड़ो बिनु मारे, यदि अब ये उत्तर देता है तो छोड़ो बिनु मारे, मैं इसको मारे बिना नहीं छोड़ूंगा। अभी यदि ये उत्तर देता है तो मैं इसको मारे बिना नहीं छोड़ूंगा। केवल कौशिक शील तुम्हारे, केवल हे विश्वामित्र, सिर्फ तुम्हारे शील के कारण, तुम्हारी नम्रता के कारण मैं इसको छोड़ रहा हूं, वरना यदि ये उत्तर देता है तो मैं इसको छोड़ता नहीं। आगे कहते हैं कि नत नत यही काट कुटार कठोरे, यदि तुम नम्रतापूर्वक बात नहीं करते तो मैं उसको कुठार कठोरे, इस कठोर कुठार से, कठोर फरसे से मैं यहीं काट देता। न तो यहीं काट कुठार कठोरे, गुरी ऋण होते हूं श्रम थोड़े। ये कहते हैं थोड़े से श्रम से, थोड़े से परिश्रम से ही मैं गुरु के ऋण से उऋण हो जाता, इस फरसे से इसको काट करके। यानी भगवान शिव का धनुष था ये, और इस धनुष को तोड़ देने के कारण मैं यदि इसको मार देता तो गुरु से जो ऋण था, गुरु से जो शिक्षा प्राप्त करने के उपरांत जो ऋण था उससे मैं मुक्त हो जाता, वो ऋण हो जाता इसको मार करके। जैसे ही परशुराम जी ने ये कहा कि मैं इसको यहाँ मार देता और बचा रहा हूं सिर्फ हे विश्वामित्र तुम्हारे शील के, तुम्हारे नम्रता के कारण। तो ये सुनकर के क्या हुआ कि गादी सुन कह हृदय हंसी, यानी विश्वामित्र मन की मन में हंसे, गादी सुन के हृदय हंसी, मुनि हरि हरे सूझ। वो सोचते हैं कि मुनि को हरा ही हरा सूझता है, अर्थात अच्छा ही अच्छा दिखाई देता है अपने लिए। अयमय खांड न उगमय, ये अयमय खांड है, यानी लोहे के बना हुआ खांडा है। ये यहाँ लक्ष्मण के बारे में बात कर रहे हैं कि अयमय खांड न उगमय अजहु न बूझ अबूझ। ये कहते हैं कि लक्ष्मण के लिए कह रहे हैं कि लक्ष्मण जो है वो लोहे से बना हुआ कांडा है। अयमय खांड न ऊखमय, गन्ने का नहीं है, यानी ये गन्ने से बना हुआ खांड यानी शक्कर। दो अर्थ यहां लिए गए हैं, यानी खांड और खांडा। खांड का मतलब शक्कर और खांडा मतलब तलवार, कि ये लोहे के बनी हुई तलवार है, ये गन्ने से बनी हुई शक्कर नहीं है। अयमय खांड न ऊखमय, ऊख मतलब गन्ना, तो अयमय खांड है अर्थात लोहे के बना हुआ खांडा है, अर्थात तलवार है, ये गन्ने की बनी हुई खांड यानी शक्कर नहीं है। ये लक्ष्मण के लिए कहा इन्होंने कि अजगुन बूझ अबूझ। अब भी राम और लक्ष्मण के प्रताप को ये जान करके भी, समझ करके भी इसको अनजाना कर रहे हैं, अर्थात अब भी इसको पहचान नहीं रहे हैं। आगे क्या हुआ देखते हैं आगे। कहें लखन मुनि शील तुम्हारा, को नहीं जान विदित संसारा। लक्ष्मण कहते हैं कि कहें लखन, लक्ष्मण ने कहा कि हे मुनि, आपका शील, आपकी नम्रता कौन नहीं जान विदित संसारा, कौन नहीं जानता है, विदित संसारा, सारा संसार जानता है। आगे कहा उन्होंने कि माता पिता ही उरिन भयनी के, गुरु ऋण रहा सोच बड़ जी के, कि आप अपने माता और पिता के ऋण से तो उऋण हो ही गए हैं। गुरु ऋण रहा सोच बड़ जी के, आपको गुरु का ऋण रहा है, उसका बड़ा सोच है, उसकी बड़ी चिंता है। माता पिता के ऋण से तो मुक्त हो ही गए हैं आप। ऐसा कहते ही परशुराम जी को गुस्सा आ गया कि आपके पास गुरु का ऋण जो था, उस गुरु ऋण की आपको बड़ी चिंता है, और वो सोजनु हमरे ही माथे काटा। और जो गुरु ऋण है, वो भी हमारे माथे काटना चाहते हैं, अर्थात हमारे सिर उतारना चाहते हैं। हमारी वजह से उतारना चाहते हैं। दिन चली गए, ब्याज बढ़ बाढ़ा, और उसके बहुत दिन बीत गए हैं। गुरु के ऋण को बहुत दिन बीत गए हैं, और उस ऋण को लेकर के बहुत दिन होने की वजह से ब्याज बढ़ बाढ़ा, अर्थात ब्याज भी बढ़ गया है। आगे कहते हैं लक्ष्मण जी, परशुराम जी से कि अब आनी या व्यवहार्य बोलिए, अर्थात किसी ऐसे व्यक्ति को बुला लीजिए जो व्यवहार्य बोली, अर्थात जो व्यापार को जानता हो, व्यापार को समझता हो, जो हिसाब किताब करने वाला हो, उसको बुला लीजिए। अब आनिया व्यवहार्य बोली, तुरंत देव मैं थैली खोली, मैं अभी तुरंत थैली खोल करके दे देता हूं। आपके पास जो गुरु का ऋण है, उस ऋण को बहुत दिन हो गए हैं और उस ऋण को ब्याज भी बहुत बढ़ गया है, क्योंकि समय ज्यादा हो गया है। तो अब किसी हिसाब किताब करने वाले को बुला लीजिए, मैं तुरंत अभी थैली खोल करके दे देता हूं। इसका असर क्या हुआ? सुनी कटु वचन कुठार सुधारा, हाय हाय सब सभा पुकारा। ये कड़वे वचन सुन करके, लक्ष्मण जी के द्वारा कड़वे वचन सुन करके कुठार सुधारा, परशुराम जी ने अपना फरसा सुधार लिया, अर्थात सीधा कर लिया। और ऐसा करते ही सारी सभा को, सारे राजाओं को लगा कि अब तो लक्ष्मण की हत्या होने वाली है, लक्ष्मण को परशुराम जी मारने वाले हैं। इसलिए क्या हुआ, हाय हाय सब सभा पुकारा। सारी जो सभा है वो हाय हाय इस प्रकार पुकारने लगी। और भृगुवरु परसु दिखावई मोही, विप्र विचारो बचो नृप द्रोही। भृगुवर परसु दिखावई, लक्ष्मण आगे कहते हैं कि हे भृगुवंश मुनि, आप मुझे फरसा दिखा रहे हैं, लेकिन विप्र विचारों, मैं आपको ब्राह्मण समझ करके, ब्राह्मण विचार करके, बचो नृप द्रोही, हे राजाओं के द्रोही, राजाओं के शत्रु, मैं आपको ब्राह्मण समझ करके आपको बचा रहा हूं, आपको छोड़ रहा हूं, आप मुझे बार बार अपना फरसा दिखा रहे हैं। आगे लिखा है, मिले ना कबहु सुबट रन गाढ़े, द्विज देवता गरई के बाड़े। कि आपको कभी सुबट अच्छे योद्धा रन गाढ़े यानी रणभूमि में आपको कोई अच्छे योद्धा मिले ही नहीं हैं। द्विज देवता, ये ब्राह्मण देवता घरे के बाड़े, आप तो घर में ही बड़े हुए हैं, घर में ही पले बड़े हैं, आपको कभी युद्ध भूमि में अच्छे योद्धा सुबट अच्छे योद्धा नहीं मिले हैं, आप तो घर में ही पले बड़े हैं। अनुचित कहीं सब लोग पुकारे। अब जब लक्ष्मण ने ये बात कह दी, तब सब लोगों ने क्या कहा, अनुचित हैं, अनुचित हैं, अनुचित कहीं सब लोग पुकारे, रघुपति सय नहीं लखनु निवारे। तब रघुपति ने, भगवान श्री राम ने लखन ही लक्ष्मण को सयन ही सेन से अर्थात संकेत से निवारे मना किया। लक्ष्मण को संकेत से मना किया, इशारा किया कि नहीं, अब ज़्यादा हो गया है। ज़्यादा क्या हुआ? ये कहा कि हे द्विज देवता, आप तो घर में पले बड़े हैं, आपको कभी अच्छे योद्धा से सामना नहीं करना पड़ा। तो ऐसा कहा लक्ष्मण ने। ऐसा कहने के बाद भगवान श्री राम, भगवान श्री राम ने लक्ष्मण को संकेत किया, इशारा किया कि नहीं, इतना आगे नहीं जाना है। इसके बाद लखन उतर आहुति सरिस, भृगुबर कोप कृशानु, बढ़त देख जल सम वचन, बोले रघुकुल भानु। बहुत ही सुंदर चित्रण तुलसीदास जी ने किया है। यहाँ किस प्रकार इन्होंने तुलना की है, ये कहते हैं लखन उतर आहुति सरिस, उपमा अलंकार है यहाँ। यानी लक्ष्मण ने जो उत्तर दिया वो आहुति के समान है। आहुति सरिस, आहुति क्या? जब यज्ञ हवन होता है तो यज्ञ हवन करते हुए जब हम आहुति देते हैं, बोलते हैं स्वाहा, जैसे ही आहुति देते हैं अग्नि बहुत तेज जलने लगती है, प्रज्वलित होती है। तो यहाँ यही कहा है कि लक्ष्मण का उत्तर उस आहुति के समान है। लखन उत्तर आहुति सरिसे भृगुबर कोप कृशानु, और भृगुबर यानी परशुराम जी का कोप क्रोध कृशानु है, अग्नि है। जैसे ही लक्ष्मण ने उत्तर दिया, परशुराम जी की अग्नि और तेज प्रज्वलित हुई। उनका क्रोध किस के समान है? अग्नि के समान। तो लक्ष्मण ने जो उत्तर दिया वो आहुति के समान है, और परशुराम जी का जो क्रोध है वो अग्नि के समान और प्रज्वलित हुआ। और ऐसा होने पर बढ़त देख इस क्रोध को, उस अग्नि को और बढ़ते हुए देख करके जल सम वचन, जल के समान वचन बोले रघुकुल भानु। रघुकुल भानु यानी राम, रघु के कुल में सूर्य के समान जो भगवान श्री राम है, उन्होंने जल के समान वचन बोले, अर्थात शीतल वचन बोले, जिससे परशुराम जी का क्रोध शांत हुआ। तो तुलसीदास जी ने इस प्रकार राम, लक्ष्मण और परशुराम जी के संवाद का वर्णन किया है। एकदम जीवंत, एकदम जीता जागता वर्णन किया है किस प्रकार लक्ष्मण परशुराम जी को क्रोध दिला देते हैं, किस प्रकार उनको उत्साहित करते हैं क्रोध के लिए। लेकिन परशुराम जी लक्ष्मण को पहचान नहीं पाए, उनकी गरिमा को, उनके असली अवतार को पहचान नहीं पाए। तो ये था राम लक्ष्मण परशुराम संवाद। उम्मीद है आप लोगों को जरूर पसंद आया होगा। लेकिन मैं ये कहूँगा कि यदि आप भगवान श्री राम को मानते हैं, यदि आप ईश्वर को स्वीकार करते हैं किसी भी रूप में, तो हम भगवान श्री राम का जो आचरण था, उनका जो व्यवहार था, उनकी जो मर्यादाएं थी, आप देख पाते हैं कि रामचरितमानस में किस प्रकार पुत्र और पिता के बीच में प्रेम था, किस प्रकार पति और पत्नी के बीच में प्रेम था, किस प्रकार गुरु और शिष्य के बीच प्रेम था, किस प्रकार भगवान श्री राम ने राम राज्य की स्थापना की। तो हमें भी उनसे मर्यादाएं सीखनी चाहिए। किस प्रकार राम ने अपने पिता की आज्ञा के लिए चौदह वर्ष का वनवास ले लिया था, तो हम भी उनसे बहुत कुछ सीख सकते हैं। उनकी मर्यादाओं को, उनकी शिक्षाओं को अपने जीवन में उतारने का प्रयास कर सकते हैं समय के अनुसार। मिलते हैं एक और नए विषय के साथ में, तब तक स्वस्थ रहें, प्रसन्न रहें। जय श्री राम।